हे गाइस, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel beauty with Nilu में और मैं बोल रही हूँ नीलू। और आज मैं लेकर आई हूँ फिर से आप लोगों के लिए eyebrow threading के वीडियो। eyebrow threading के वीडियो में बहुत दिनों से वॉइस ओवर के साथ नहीं डाल रही थी, म्यूजिक के साथ ही डाल रही थी, पर अभी मैं आज मैं वॉइस ओवर करके डाल रही हूँ। और कैसा लगता है आप लोगों को मेरा वीडियो ये आप मुझे बताएं। और देखिए मैं कर रही हूँ उनकी threading और इनके मैंने अपर लिप्स के भी वीडियो डाले हैं, करीब पा, पाँच दिन पहले अपर लिप्स के वीडियो डाले हैं और आज मैं इनके eyebrow threading के वीडियो डाल रही हूँ। और गाइस बने रहिएगा वीडियो के अंत तक। अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, अच्छी अच्छी प्यारे प्यारे कमेंट कीजिएगा। और देखिए मैं किस तरह से इनके कर रही हूँ eyebrow threading. इनकी जो eyebrow है बहुत ही ज़्यादा घने हैं और बहुत ही ग्रोथ है इनके हेयर में। और देखिए मैं किस तरह से कर रही हूँ इनकी eyebrow threading. अगर आप नए हैं तो बहुत ही अच्छी तरह से सीख पाएंगे। और देखिए अभी धागा मैंने किस तरह से लपेटा हो तो आपने देखा हाथों में, और किस तरह से मैं पकड़ती हूँ आप ये भी देखें, और किस तरह से मैं एक एक बालों को फंसा फंसा कर निकालती जाती हूँ। और देखिए इनके eyebrow जो है बहुत ही मोटे और बहुत ही घने हैं और बहुत ही, वो तो आप देख ही रहे हैं वीडियो में। और वीडियो को मैं जूम करके नहीं दिखा सकती क्योंकि मैंने एक साइड में मोबाइल को रखा है और मैं वीडियो बना रही हूँ। और मैं हर कोशिश में लगी रहती हूँ कि वीडियो अच्छा से अच्छा हो। और इसके लिए आपको मेरा पूरा वीडियो देखना पड़ेगा और अच्छी तरह से अगर सीखना चाहते हैं तो बहुत ही अच्छी तरह से सीख सकेंगे आप मेरे इस वीडियो से। और देखिए अभी इनकी एक eyebrow हो चुकी है और अभी मैं दूसरे में जाने वाली हूँ। और इनकी जो eyebrow है पहले मैं इधर के बना ली हूँ, उस साइड भी इसी तरह घने हैं। और मैं दोनों भी किस तरह से कॉर्नर एरिया देखिए मिला रही हूँ। आप ये सब चीज़ों को नोटिस करें। और मैं सामने की ओर से ही कॉर्नर एरिया दोनों भी मिला लेती हूँ कि eyebrow जो है ऊपर नीचे ना लगे और बिल्कुल भी एक जैसे दिखे। कॉर्नर एरिया जो है वो मैं हमेशा इस साइड से ही कंप्लीट कर लेती हूँ। इस साइड से करने से एक लाइन आमने सामने आईब्रोज होते हैं और बहुत ही अच्छी तरह से आता है क्योंकि लगते हैं यहाँ एक दूसरे बिल्कुल सामने, क्योंकि अगर आप डायरेक्ट उधर चले जाएंगे तो बनाने से आईब्रोज ऊपर नीचे दिखने लग जाते हैं। और मुझे ऐसे ही कंफर्टेबल लगता है और इसलिए मैं इसी तरह करती हूँ। और आप लोग को जिस तरह से हो उस तरह से भी करते हैं। ऐसा नहीं कि मैं उस साइड से नहीं कर पाती, उस साइड से भी कर लेती हूँ, पर मैं फट से उधर से ही लाइन मिला लेती हूँ कि एक दूसरे के आमने सामने अच्छी तरह से दिखे, दोनों भी आईब्रोज अलग अलग ना दिखे।
और अभी मैं आपको जैसा कि हर वीडियो में बोलती हूँ कि मैं threading के साथ ऊपर फोरहेड भी करती चली जाती हूँ थ्रेड से आईब्रोज़ करने के साथ। और मैं एक साइड के आईब्रोज और फोरहेड कंप्लीट हो चुके हैं, अभी मैं दूसरी साइड फोरहेड कर रही हूँ। और eyebrow करने से फोरहेड करना ज़रूरी होता है साथ में, वरना वो अच्छा नहीं दिखता। और फोरहेड भी कर लेने से और eyebrow भी कर लेने से चेहरे में बहुत ही अच्छा लुक आता है। पर फिर भी कोई कोई कस्टमर बोलते हैं कि मुझे सिर्फ आईब्रोज ही करना है, फोरहेड नहीं करना, तो मैं उन्हें उनके फोरहेड को छोड़ देती हूँ। और आप लोग भी इसी तरह करें कि जैसा क्लाइंट बोलते हैं बस उसी तरह करना है, पर ये कोई बड़ी बात नहीं है। और ज़्यादातर तो कस्टमर होते हैं जो फोरहेड करवाते ही हैं, पर एक आधे कस्टमर होते हैं जो बोलते हैं नहीं मुझे सिर्फ आईब्रोज ही करने हैं, फोरहेड नहीं करने, तो मैं उनके छोड़ देती हूँ। और देखिए अभी मैं किस तरह से दूसरी साइड भी आईब्रोज कंप्लीट करूँगी। और अगर आप नए हैं तो आपको थोड़ा समय लगेगा, पर हर बार ना जल्दी ना करें eyebrow फटाफट। अगर आप नए हैं तो आराम से ही करें और एक एक बालों को ही हटाने की कोशिश करें, क्योंकि अगर आप ज़्यादा निकालेंगे, अगर निकल गई इधर उधर की ज़्यादा हेयर तो लाइन ख़राब हो जाएगी। इसलिए अगर आप नए हैं तो बिल्कुल भी जल्दी ना मचाएं, आराम से करें। और अगर आप पूरी प्रैक्टिस कर चुके हैं फिर तो आप बना सकते हैं किसी भी तरह, पर बहुत ध्यान देना होता है आईब्रोज़ बनाने के वक्त, क्योंकि वहाँ की जो स्किन होती है बहुत ही नाजुक और बहुत ही सॉफ्ट होती है। तो क्लाइंट को अच्छे से पकड़ने के लिए भी बोले, क्योंकि अगर वो अच्छे से नहीं पकड़ेंगे तो पूरी ही आईब्रोज़ आपकी बिगड़ सकती है। पकड़ने पे भी आईब्रोज डिपेंड करते हैं और उन्हें ऊपर सामने की ओर खींच कर पकड़े। कोई कोई क्लाइंट तो आईब्रोज़ को ही पकड़ लेते हैं, कोई इस तरह पकड़ते हैं कि जो उनकी स्किन होती है वो दब जाती है, तो उसमें भी आपके आईब्रोज़ बिगड़ सकते हैं। तो इन सब बातों को आपको अच्छी तरह से ध्यान देना होगा कि क्लाइंट टाइट भी पकड़े हैं तो सीधी पकड़े हैं कि नहीं। ऐसे बीच में दब जाने से आपके बाल जो है इधर उधर हो जाएंगे, लाइन ख़राब हो सकती है आपके आईब्रोज़ की। इसलिए उन्हें बीच में अच्छे से पकड़वाएं हाथों से। और किन्हीं किन्हीं के आईज़ जो होते हैं बहुत ही अंदर की ओर होते हैं, तो उन्हें आप नीचे से हल्का दबाकर और सामने की ओर खींचने बोले अच्छी तरह से, क्योंकि आँख के कॉर्नर एरिया में किन्हीं के आईब्रो जो होते हैं बहुत ही अंदर धंसे होते हैं, तो उन्हें आप सामने की स्किन को खींच कर कर सकते हैं। और मैं कभी भी आईब्रोज बनाने के बाद दोनों पहले चेक कर लेती हूँ, उसके बाद ही ओके करती हूँ। अगर मुझे थोड़ा भी डाउट लगता है फिर मैं ठीक करके उसके बाद क्लाइंट को बोलती हूँ देखने। और आप भी ऐसा ही करें। और कैसा लगा मेरा यह वीडियो आप मुझे बताएं और कमेंट करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।